हेलो एवरीवन, जय हिंद टू ऑल। आप सबका O2iasacademy के HCS channel पर स्वागत है। आज हम अपना हिस्ट्री का नेक्स्ट सेशन करेंगे। आई होप लास्ट सेशंस अभी तक जो हमारे हुए हैं उनको आपने रिवाइज ढंग से कर लिया होगा। एंड स्टिल अगर आपने अभी तक नहीं भी किया तो हमारे सारे लेक्चर्स अभी यूट्यूब पे भी हैं, प्लस इसकी जो पीडीएफ फाइल है वो आपको हमारे O2iasacademy की मोबाइल एप्लीकेशन पे जाके डाउनलोड कर सकते हैं। So let's get started with question number 1 of history. Consider the following statements regarding Alfonso de Albuquerque. Number 1, Albuquerque was the first Portuguese governor in India. Okay, he was considered as the real founder of the Portuguese power in the East. Okay, third statement, one of the notable features under his rule was the abolition of practice of sati system. Sati system I hope सबको पता होगा, आपने हिस्ट्री में, modern history में पढ़ा होगा। ओके, अब नंबर 1 स्टेटमेंट जो कह रहा है, ये कह रहा है कि Albuquerque was the first Portuguese governor in India. ये फर्स्ट पुर्तगीज गवर्नर नहीं थे, ऑल्दो ईस्ट में ये पहले रियल फाउंडर थे, बट इससे पहले यहाँ पर फ्रांसिस्को एल्मीडा भी रह के जा चुके हैं, जिनके नाम पे अब एक सिटी भी है पुर्तगाल में। तो option number 1 is the false one. Second, he was the real founder, absolutely right. One of the notable feature that उन्होंने सती की प्रैक्टिस को एबॉलिशन करने की यहाँ पे पूरी कोशिश की। तो 2 and 3 are the correct statement. I hope आप सबको ये भी पता होगा कि किस तरीके से ये रूल्स चले थे, तो उसके लिए कोड वर्ड आप सबने वैसे बनाया ही होगा। पीडीएफ फाइल आपको याद रखना है। सबसे पहले हमारे पास पुर्तगीज आते हैं, उसके बाद हमारे पास डच आते हैं, उसके बाद हमारे पास इंग्लैंड, यहाँ पर ब्रिटिशर्स आते हैं, and last one the French ones. कई बार क्वेश्चन आता है who was the last to rule India, तो French were the last one and Portuguese were the first one. PDF file on the same line जैसे हमने के करा था गांधी जी के लिए, Champaran, Ahmedabad and the Kheda one. Okay, consider the following statements regarding Dutch invasion. Dutch invasion से क्वेश्चन पूछा गया है। Okay, they founded their first factory in Masulipatnam in 1605, absolutely right. अगर आप एनसीईआरटी का फर्स्ट चैप्टर ही करेंगे तो वहां पर आपको ये इंफॉर्मेशन मिलेगी आराम से। Number 2, the battle of Hooghly dealt a crushing blow to the Dutch ambitions in India. अब अराउंड 27th ऑफ मार्च 1672 के around Anglo third Anglo Dutch war होती है, जिसमें in support with the French one यहां पर इंग्लैंड डच को हरा देती है, एंड यहां पर it was a crushing blow to the Dutch ambition in India, and finally जो उनके एम्बिशन थे वो एकदम से खत्म हो जाते हैं। तो आप सबने यहाँ पर एंग्लो वॉर्स पढ़ी होंगी, जैसे एंग्लो मैसूर वॉर्स थी, ऐसी ही हमारे पास 3 एंग्लो डच वॉर्स हैं। तो थर्ड वर्ड में यहाँ पर यहाँ Britishers in support with the France one also यहाँ पर डच को हरा देते हैं। So neither one not two, because इसने यहाँ पर इनकरेक्ट पूछा है, करेक्ट नहीं पूछा, incorrect one.
क्वेश्चन नंबर थ्री, सबसे सिंपल क्वेश्चन बिल्कुल। यहाँ पे जैसे कि मैंने आपको लास्ट सेशन में कराया था कि लास्ट में कुछ मूवमेंट्स दे रखी हैं। अगर जब आप स्पेक्ट्रम पढ़ेंगे तो वहाँ पर आप पाइक्स के बारे में पढ़ेंगे, ठीक है। एक आपने अहोम किंगडम के बारे में पढ़ा होगा, A H O M, Ahom kingdom, ठीक है। अब वहां पर उन्होंने काम करवाने के लिए यहाँ पर, यहाँ पर पाइक्स को रखा गया था। पाइक्स की पोजीशन क्या थी? They were, they were forced to work for the state, Ahom state के लिए यहां पर वो काम करा करते थे। क्लियर वन, डायरेक्ट क्वेश्चन था, लो हैंगिंग क्वेश्चन था, फ्रूट था ये बिल्कुल clear. Question number four, again a very simple question, and बल्कि इस बार तो मोदी जी ने यहाँ पर मुंडा जी के लिए वहां पर एयरपोर्ट भी करा है, एंड इसके बाद ट्राइबल डे भी सेलिब्रेट होना स्टार्ट हो चुका है। In the modern Indian history the Ulgulan movement is associated with Birsa Munda. जब उन्होंने छोटा नागपुर यहाँ पर एक एक्ट भी लेकर आए थे जिसपे उन्होंने कहा था कि जो ट्राइबल्स की जमीन है वो नॉन ट्राइबल्स को यहाँ पर ट्रांसफर ना करी जाए, उसके ऊपर रिस्ट्रिक्शंस लगाई जाएं, ठीक है। सो ये मूवमेंट उससे रिलेटेड थी, दैट इज बिरसा मुंडा। इनके बारे में आपको वैसे भी पता होना चाहिए इन पर्सनैलिटी वाइज, बिकॉज इन्हीं के नाम से अब ट्राइबल डे भी सेलिब्रेट होना स्टार्ट हो चुका है मोदी जी ने, एंड रेदर आई थिंक वहाँ के एयरपोर्ट का नाम भी इन्हीं के नाम पर ला दिया गया है। Clear. Question number five, consider the following statements regarding salt satyagraha. चौबीस दिन की सॉल्ट सत्याग्रह बहुत फेमस सत्याग्रह थी। It was started from the village of Dandi in Gujarat. Dandi तक गई थी, स्टार्ट वहां से नहीं हुई थी, ठीक है। साबरमती आश्रम से ये स्टार्ट होती है and towards the Dandi one. Option number one is the false one. Number two, it was a campaign of tax resistance and non violent protest against British salt monopoly. उनकी मोनोपोली को तोड़ने के लिए ये प्रोटेस्ट था। Okay. Number three, it led to the mass civil disobedience movement. Quite obvious है, इसके बाद यहां पर एक इम्पुटस मिल गया था, एक इनिशियल पॉइंट मिल गया था सीडीएम के लिए। So two and three are the correct answer here. B is the right option. Question number six, consider the following statements regarding Rigveda Aryans. ऋग्वैदिक आर्यंस के बारे में क्वेश्चन पूछा गया है। Number one, Rigveda Aryans were pastoral people. Absolutely right है, पेस्टोरल पीपल थे वो, कैटल रियरिंग करते थे। आप सबको पता ही होगा कि कैटल रियरिंग वहां पर सबसे मेन काम था। Their wealth was estimated mainly in terms of holding of gold coins. भाई गोल्ड कॉइन्स नहीं थे वहां पे, ठीक है, वहां पर क्या था? Cattle. Clear. Number three, workers in the metal made a variety of articles with the copper, bronze and iron. ठीक है, ये बिल्कुल राइट स्टेटमेंट है। One and three is the correct option है। ये यहाँ पे ध्यान रहे आपके पास कि यहाँ पर होल्डिंग जो थी वो मेनली कैटल की फॉर्म में थी, बिकॉज वो कैटल रियरिंग करते थे, पेस्टोरल पीपल थे, गोल्ड कॉइन्स यहाँ पे नहीं थे।
Question number 7, Bimbisara. Bimbisara आप सबको पता होगा, हरियांग डायनेस्टी के ये जो फेमस लीडर, ठीक है, एंड इसके बाद इनका नाम बहुत फेमस है, बिंबिसारा, अजातशत्रु सब मैट्रिमोनियल अलायंस के लिए बहुत फेमस रहे हैं। Number 1, he belong to the Haryanka dynasty, absolutely right. He consolidated his position by matrimonial alliance. Matrimonial alliance के लिए तो फेमस ही थे। सबसे पहला इन्होंने कोसला फैमिली, ठीक है, यहाँ पर सबसे पहला मैट्रिमोनियल अलायंस करते हैं ये। Number 3, he was neither a contemporary of Vardhaman Mahavira, Vardhaman Mahavira nor Gautama Buddha, ठीक है। ऑल्दो गौतमा बुद्धा ये सब इनको डिवोटीज मानते थे अपना, but he was a contemporary of Mahavira and Gautama Buddha. वो इनको ऑल्दो डिवोटी मानते थे, but he was a contemporary. So 1 and 2 are the correct options here. ये सब आपने पढ़ा ही होगा, बिंबिसारा, अजातशत्रु वगैरह, ठीक है। तो ये मैट्रिमोनियल अलायंस के लिए बड़े फेमस थे। क्वेश्चन नंबर 8, डायरेक्ट क्वेश्चन, बिल्कुल बिल्कुल डायरेक्ट। जो लास्ट मैंने आपको बताया है कि लास्ट में मूवमेंट्स का चैप्टर होगा, आईएनसी के सेशंस होगा, उसके बाद एक चैप्टर उसमें एक पेज दे रखा है जिसमें ये बताया गया है कि किस किस टाइम पे एंड किसके टाइम पे कौन कौन से यहाँ पे ट्रैवलर्स आए हैं। Fahien visited India during the reign of Chandragupta two, absolutely right, ठीक है, यहां से याद भी रखना है आपको, ठीक है, कि चंद्रगुप्त टू के टाइम पे आए थे। Now the Chinese pilgrim Hiuen Tsang met Harsha, okay, ये एच से एच याद रखना है आपको, ह्यून त्सांग हर्षा के टाइम पे आए थे, and found him to be antagonistic to the Buddhism. भाई वो एंटागोनिस्टिक तो थे ही नहीं, शोका लास्ट तक इम्ब्रेस करने लगे थे बुद्धिज्म को तो, ठीक है, लास्ट तक तो वो इम्ब्रेस ही करने लगे थे, he was not antagonist. So 1 is the correct option here. Done. यहाँ पर आधी स्टेटमेंट तो बिल्कुल राइट है, बट सेकंड स्टेटमेंट जो है कि he found to be antagonistic to the Buddhism, वो गलत है because he later on embraced Buddhism. Clear? Question number 9, consider the following statements. Number 1, Jainism spread in South India under the leadership of Sthalbahu. यहाँ पे ये स्टेटमेंट गलत दी गई है। भद्रबाहु के टाइम पे यहाँ गए गया था, स्थलबाहु के टाइम पे ये सदर्न इंडिया में यहाँ पर स्प्रेड नहीं हुए थे। Done. Jainism enjoyed the patronage of Kalinga king Kharavela in the first century BC. Absolutely right. 2 is the correct statement here. Done. Last one, 10th one. Which of the following were the outcomes of Jallianwala Bagh massacre? बहुत इंपॉर्टेंट, 1919, पहले भी हम इसके बारे में डिस्कशन कर चुके हैं कि रोवल्ट एक्ट आया था जिसमें विदाउट ट्रायल यहाँ पर आप किसी को डिटेन कर सकते थे, एंड उसी टाइम पर आप देखते हैं कि उसके बाद यहाँ पर मूवमेंट स्टार्ट होती है।
ठीक है। एंड उसके बाद जलियांवाला बाग मैसेकर होता है उधम सिंह जी का, जिनके पास इसमें नाम आता है, जिन्होंने डायर जी के खिलाफ यहाँ पर फायरिंग भी की थी। एंड फाइनली डायर जी को एग्जाइल करना पड़ा था to the Britain one. Statement number 1, General Dyer were exile to Britain, absolutely right, ठीक है। नंबर 2, इस टाइम पे रविंद्रनाथ टैगोर जी ने और महात्मा गांधी जी ने भी अपना केसर हिंद यहाँ पर जो है वापस कर दिया था एंड इन्होंने अपना ब्रिटिश नाइटहुड को वापस कर दिया था, रिनाउंस कर दिया था। Rowlatt Act was repealed later on 1922 में यहाँ पर रोवल्ट एक्ट को रिपील कर दिया जाता है, जो कि पहले ये मुसीबत इसका यहाँ पर बेस बना, बिकॉज इसी के कारण यहाँ पर बहुत सारी इलीगल डिटेंशन होती हैं। एंड उसके बाद हमारे पास जलियांवाला बाग मैसेकर आता है, ठीक है। So 1 2 3 are the correct option here, done. तो ये थे हमारे आज के 10 क्वेश्चन इंडियन हिस्ट्री के। आज थोड़े मिक्स क्वेश्चन थे, नेक्स्ट सेशन में भी हम ऐसे ही क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे। आई होप ये आपके लिए सेशन बहुत ही बेनिफिशियल रहा होगा। जय हिंद टू ऑल, टेक केयर।